अगर आप बिहार में हैं और घर बनाने का सपना देख रहे हैं तो अब आपका ये सपना भी साकार होगा और साथ में आपको पचास हजार रुपए भी दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लोगों को जो घर दिए जा रहे हैं उसमें जो कार्य अभी बाकी हैं उसे अब जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा और दिसंबर महीने तक अधूरे मकानों का निर्माण करके लोगों को सौंप दिया जाएगा। इतना ही नहीं बल्कि ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा जो भी योग्य लाभार्थी होंगे उन्हें विभाग अपने खजाने से पचास पचास हजार रुपए भी देगा। तो किनको मिलेगा ये लाभ और कैसे होंगे आप इस पूरे योजना के हकदार, बताते हैं विस्तार से आगे की रिपोर्ट में। बाकी अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बिहार में दिसंबर महीने तक जो भी अधूरे घर हैं पीएम आवास के तहत उसे पूरा कर देने का निर्देश अब दे दिया गया है। अब जल्द ही पीएम आवास योजना के तहत जो भी घर बनाने का काम रुका हुआ है वो पूरा हो जाएगा। करीब दो लाख बासठ हजार आठ सौ मकानों को पूरा करने के लिए ग्रामीण विकास विभाग योग्य लाभार्थियों को अपने खजाने से पचास पचास हजार रुपए देने का ऐलान भी कर चुका है, जिसका फायदा अब बिहार वासियों को होना है। उनको घर मिलेगा वो भी दिसंबर महीने तक, और उसके साथ ही पचास हजार रुपए देने का भी ऐलान ग्रामीण विकास विभाग ने किया है। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार की माने तो उनका कहना है कि विभागीय योजनाओं में पारदर्शिता और काम में ढिलाई बरतने वाले अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया है। जिस तरीके से सरकारी अधिकारी काम चोरी करते हैं, कई बार घर बनाने के पैसे लेकर वो खा जाते हैं और जो घर के हकदार हैं उनको ना ही घर दिया जाता है और ना ही कोई पैसे। तो अब ऐसे सभी अधिकारियों पर कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने स्ट्रिक्ट एक्शन भी अब ले लिया है। इंदिरा आवास योजना में वित्तीय वर्ष 2012-13 से लेकर 2015-16 तक के लंबित करीब दो लाख बासठ हजार आठ सौ मकानों को पूरा कराने के लिए ग्रामीण विकास विभाग ने ऐलान किया है कि जो भी योग्य लाभार्थी हैं उनको पचास हजार रुपए भी देने हैं। जानकारी ये भी दी गई है और बताया गया है कि राज्य भर के उप विकास आयुक्त के साथ विभागीय योजनाओं को लेकर मीटिंग की गई है। पीएम आवास योजना के तहत जो भी गांव में घर बनाए जा रहे हैं वो इकतीस दिसंबर तक काम पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। वित्तीय वर्ष 2016-17 से लेकर 2020 तक के एक लाख छियानवे हजार तीन सौ तैंतीस घर और वित्तीय वर्ष 2021-22 के में जो आवास प्लस के तहत तीन लाख पैंतालीस हजार पाँच सौ दस मकान अभी तक नहीं बने हैं तो उन्हें भी बनाने का काम जारी है और साथ ही इकतीस दिसंबर तक ये काम पूरा करने का लक्ष्य अब दे दिया गया है। साथ ही दिए गए सख्त निर्देश में ये कहा गया है कि जो भी रिश्वत लेते हैं विभागों में उन पर भी कार्रवाई की जाएगी, यानी कि विभागों द्वारा जो रिश्वत ली जाती है वो भी अब ना लिया जाए और जल्द से जल्द आवास योजना का काम पूरा करके लोगों को घर सौंप दिया जाए। अभी तक जो भी घर नहीं बनकर तैयार हुए हैं उसको लेकर भी श्रवण कुमार ने अपनी नाराजगी जाहिर की है और जल्द से जल्द काम पूरा करने का सख्त निर्देश दिया है। तो वहीं जांच करने के बाद मुख्यमंत्री वासस्थल क्रय सहायता योजना का काम भी सही नहीं चल रहा है, इसकी भी जानकारी मिली है। मंत्री का कहना है कि वो काम से खुश नहीं है, अधिकारी सही से काम नहीं कर रहे हैं, इस पर उनको ध्यान देने की जरूरत है। मुख्यमंत्री वास स्थल क्रय की सहायता योजना के तहत सहायता राशि अभी तक लोगों को नहीं मिली है। आपको बता दें कि इस योजना के तहत बीस हजार के मुकाबले मात्र चार हजार लोगों को ही ये सहायता राशि दी गई है। जल जीवन हरियाली एवं स्वतंत्रता के पचहत्तर साल पूरे होने पर राज्य में तीन हजार तीन सौ नौ तालाबों का निर्माण किया जाना था, जिसमें कि अभी तक सिर्फ करीब आठ सौ तालाबों का ही काम पूरा हो सका है। इस पर भी निर्देश दिए गए हैं, इस पर भी जल्द से जल्द काम करके इसे पूरा किया जाए। बाकी आपको बता दें हम कि ग्रामीण विकास मंत्री ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो गांव में घर बनाए जा रहे हैं उसका निरीक्षण किया। साथ ही इंदिरा आवास योजना, जीविका, मनरेगा, जल जीवन हरियाली मिशन और भी कई योजनाओं की समीक्षा की है और सभी पर अधिकारियों को फटकार भी लगाया है। और अब उन्होंने सख्त निर्देश दे दिया गया है, दे दिया है कि जो भी अधिकारी सही से काम नहीं करेंगे उन पर कार्रवाई की जाएगी, वो निलंबित भी हो सकते हैं। बाकी इस मामले में कोई भी नई अपडेट आएगी तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय इस पूरी खबर को लेकर कमेंट बॉक्स में बताइए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए जुड़े रहे जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।